हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jainl. Petrol और डीजल की कीमतें जो हैं वो आमतौर पे हमारे देश में जनमानस को बड़ा प्रभावित करती हैं। आमतौर पे petrol की कीमतें, डीजल की कीमतें कितनी हैं, वो किस स्तर तक पहुंची, वो कब घटेंगी, कब बढ़ेंगी, इन चीजों को लेकर लोग बड़े प्रभावित रहते हैं, बड़े चिंतित रहते हैं। तो आज मैं आपके लिए एक खबर लेकर आया हूं, एक पूर्वानुमान लेकर आया हूं, जो कि मिंट जो समाचार पत्र आता है उसके एनालिसिस पर आधारित है। भाई ये सत्य ना निकले तो मेरे को मत पकड़िएगा, मिंट वालों को पकड़िएगा। तो मिंट में जो एनालिसिस दिया है मैं उसके आधार पर बता रहा हूं कि इस बात की पर्याप्त संभावना है कि आने वाले कुछ दिनों में आप petrol और डीजल की कीमत में एक बड़ी गिरावट देख सकते हैं। यहां मिंट अखबार यहां तक कहता है कि petrol की कीमत में हो सकता है दस रुपए प्रति लीटर तक की गिरावट की जाए, जो कि अभूतपूर्व होगी, और डीजल की कीमतों में भी छह से सात रुपए प्रति लीटर तक की गिरावट सरकार कर सकती है। तो ऐसा क्या हुआ है, ऐसा क्यों किया जाएगा, इसके पीछे क्या कारण है, क्या तर्क है, इसके बारे में हम लोग अगले, अगले पांच मिनट में केवल समझेंगे। लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि भाई हमारा P to I बैच जो है, प्रतिज्ञा प्लस बैच जो है, उन्नीस तारीख सुबह आठ बजे से शुरू हो रहा है। आज क्या तारीख हो गई, सोलह तारीख हो गई। तो भैया उन्नीस तारीख को सुबह आठ बजे से बैच शुरू हो जाएगा। अगर आप अब तक जुड़े नहीं हैं, अब तक आपने मौके छोड़े हैं, तो AJLIVE कोड लगा के तुरंत जुड़ जाइए। दो हज़ार पच्चीस वाले विद्यार्थियों के लिए है, समय बहुत कम बचा है, ले दे के आठ महीने बचे हैं कुल, और उसमें आपको बहुत सारी पढ़ाई करनी है। तो अब अगर आप देर करेंगे तो ऑर्गेनाइज तरीके से आपकी तैयारी हो नहीं पाएगी, इस बात को याद रखिए, ठीक है। अगर आप दो हज़ार छब्बीस या सत्ताईस में परीक्षा देने वाले हैं तो ये जो हमारा लॉन्ग टर्म बैच है ये आज सुबह आठ बजे से शुरू हुआ है। AJLIVE कोड लगाकर आप इससे भी जुड़ सकते हैं दो हज़ार छब्बीस या सत्ताईस, जब आपको चाहिए तब के लिए। लेकिन जो भी आपको करना है जल्दी कीजिए, देरी का जो मौका होता है वो बहुत ज्यादा इसमें होता नहीं है UPSC की तैयारी में, इस बात को याद रखिए। चलिए अब एक बार जल्दी से एकदम फटाफट समझने की कोशिश करते हैं कि यह पूरा मामला क्या है। देखिए, भारत जो है petrol और डीजल का एक बहुत बड़ा निर्माता नहीं है। भारत में petrol और डीजल और जो पेट्रोलियम पदार्थ होते हैं उनका आमतौर पे हम आयात करते हैं। तो अब इस आयात में भाई सीधी सीधी बात है, जितने की चीज आपको पड़ रही है उतने की ही तो आप बेचोगे, उससे थोड़ी महंगी बेचोगे, सीधी सीधी बात है। जब आप किसी चीज का उत्पादन करते हो तो कीमत कुछ हद तक आपके हाथ में होती है। जब किसी वस्तु का उत्पादन आप खुद कर ही नहीं रहे तो उसकी कीमत क्या होगी ये तो आपको पता नहीं है, ये तो आप तय नहीं कर सकते। तो भारत में भी क्या है, जो हमारे यहां petrol और डीजल के दाम जो होते हैं, petrol और डीजल के हमारे यहां जो दाम होते हैं ये दाम किस पर निर्भर करते हैं? ये अंतरराष्ट्रीय बाजार में जो क्रूड ऑयल के दाम हैं, क्योंकि भारत में रिफाइनरी है, भारत में हम तेल को परिष्कृत करके उससे petrol डीजल बनाते हैं, लेकिन कच्चा तेल हमारे यहां नहीं होता, ठीक है, बहुत कम है, मतलब बहुत कम जगह हैं। तो अंतरराष्ट्रीय जो आपका क्रूड ऑयल है, कच्चा तेल, जो आपका क्रूड ऑयल के दाम है उस पर हमारे यहां निर्भर करता है। भाई अगर अंतरराष्ट्रीय क्रूड ऑयल बहुत महंगा हो जाता है तो नेचुरल सी बात है, अगर आपको तेल महंगा मिल रहा है बाहर से तो आप उसे महंगा ही बेचोगे, अगर आपको तेल सस्ता मिल रहा है तो आप उसे सस्ता ही बेचोगे। ये बात क्लियर है। तो भाई ये जो चीज है ये आमतौर पे होती है, अंतरराष्ट्रीय क्रूड ऑयल के दाम पर यह निर्भर करता है। और पिछले कुछ समय से अंतरराष्ट्रीय क्रूड ऑयल के दाम जो हैं वो ज्यादा बने हुए हैं, वो ऊंचे बने हुए हैं। हम जानते हैं क्यों, क्योंकि भाई युद्ध चल रहे हैं दुनिया में। जब भी कोई सामरिक घटनाक्रम इस तरह का होता है कि युद्ध चलती है, देशों में परस्पर विवाद होते हैं, तो तेल के दाम बढ़ जाते हैं। हम सभी जानते हैं भारत में उन्नीस सौ इक्यानवे का आपको जब मैंने आर्थिक संकट पढ़ाया था उसमें पढ़ाया था, आर्थिक संकट का एक बड़ा कारण क्या था? खाड़ी युद्ध था। खाड़ी युद्ध के कारण तेल के दाम बढ़ गए, और तेल के दाम बढ़ गए तो भारत तो सारा आयात करता है, भारत का आयात बिल इतना बढ़ गया, पैसे हमारे पास थे नहीं, तो हमारे यहां आर्थिक संकट आ गया था। याद है बीओपी क्राइसिस जितनी बार भी आपको पढ़ाया है, हमेशा पढ़ाया है कि खाड़ी युद्ध एक बड़ा कारण था भारत में आए आर्थिक संकट का। तो एक क्या है, क्योंकि अभी इस समय दुनिया भर में चल रहे हैं युद्ध, इसीलिए अंतरराष्ट्रीय क्रूड के दाम जो हैं वो आमतौर पे ऊंचे बने हुए हैं, ठीक है, ऊंचे बने हुए थे। लेकिन अभी क्या हुआ है, पिछले दिनों इसमें एक अद्भुत चीज हुई है। पिछले दिनों मिंट अखबार जो आज का मुझे बताता है वो क्या बताता है कि करीब उन्नीस प्रतिशत की गिरावट जो है वो इसमें देखी गई है। वरना युद्ध तो अभी खत्म हुए नहीं, इजराइल और गाजा का युद्ध भी अभी चल रहा है, रूस और यूक्रेन तो भगवान जाने कब तक लड़ेंगे, भाई वो तो कब से लड़ रहे हैं और कब तक लड़ेंगे कोई नहीं जानता। लेकिन उसके बाद भी आप देखेंगे कि दाम में जो है उन्नीस प्रतिशत तक की गिरावट आई है, उन्नीस प्रतिशत तक की गिरावट आई है। और इस कारण से जो है अब जो ये क्रूड ऑयल के दाम जो है, जो एक ये ग्राफ आपको बताता है कि भाई, अ, दो हज़ार बाईस में जो एक सौ नौ डॉलर प्रति बैरल तक पहुंच गए थे, एक सौ नौ डॉलर प्रति बैरल तक जो पहुंच गए थे, ये दाम अब गिर के आ गए हैं लगभग बहत्तर डॉलर प्रति बैरल तक। तो ये दाम जो है वैसे तो ज्यादा ही है, बहत्तर डॉलर भी बहुत ज्यादा है, क्योंकि कम होते होते तो बीस डॉलर तक भी पहुंच चुका है, लेकिन तब भी बहत्तर डॉलर का दाम जो है ये अपने आप में एक कम दाम माना जा सकता है। इस बात को हमें याद रखना पड़ेगा। और आप इसको समझें कि बहत्तर दशमलव चार आठ जो नंबर है ये अभी यहां पर है, और दो हज़ार इक्कीस के बाद से ये अब तक का सबसे कम नंबर है। दो हज़ार इक्कीस के बाद से कभी भी इत-, इतना कम नहीं हुआ। दो हज़ार इक्कीस में एक बार सत्तर के आसपास गया था, उनहत्तर पॉइंट आठ डॉलर गया था, वो नंबर मैं भूल गया था, वही मैं मिनट में देख रहा था, तो उनहत्तर पॉइंट आठ के आसपास गया था। बैरल जो होता है बेटा, एक, अम, अम, उसका आप, लिक्विड को नापने की एक इकाई होती है, एक सौ उनसठ लीटर को एक बैरल कहा जाता है। एक सौ उनसठ लीटर का एक बैरल होता है, इसको बैरल कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय क्रूड को बैरल में नापा जाता है, ठीक है। तो अब क्या है, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में क्रूड के दाम हो गए हैं कम, और क्रूड के दाम कम हो गए हैं यानी कि भारत में जो ऑयल मार्केटिंग कंपनियाँ हैं उनको अब अंतर्राष्ट्रीय बाजार से तेल सस्ता पड़ रहा है। अब अगर उनको तेल सस्ता पड़ रहा है तो इस बात की संभावना है कि कंपनियाँ क्या करेंगी, ये ये प्रॉफिट जो है, ये बेनिफिट जो है, ये कस्टमर को पास ऑन करेंगी, ये कीमत जो है वो कस्टमर के लिए भी कम करेंगी। देखिए भारत में क्या हुआ कि 2010 और 2014 में क्रमशः डीजल और petrol, 2014 में 2010 में petrol और 2014 में डीजल जो है, इनके दामों को जो है बाजार से जोड़ दिया गया कि सरकार ने कहा भैया हम तय नहीं करेंगे, ये अब बाजार से लिंक्ड होंगे 2010 में petrol को और 2014 में डीजल को, कि बाजार में अब अगर क्रूड के दाम कम हो जाते हैं तो डीजल petrol सस्ता हो जाएगा, महँगा हो जाता है तो महँगा हो जाएगा, हम इस पे कोई नियंत्रण करेंगे नहीं। और उसके बाद 2017 तक कंपनियों से कहा गया कि आप भाई 15-15 दिन बाद इसके दामों को रिव्यू करें। 2017 के बाद कहा गया डेली रिव्यू करें कि भाई आप जो है दाम को रोज बदल सकते हैं, आज अगर क्रूड महँगा है तो आज दाम अलग, कल सस्ता है तो कल ये सस्ता किया जाएगा। लेकिन भारत में आपने कहीं ये होता हुआ देखा है? कायदे में petrol डीजल के दाम जो नियम है उसके हिसाब से रोज बदलने चाहिए, ऐसा देखा है आपने होता हुआ? ऐसा नहीं होता। तो भारत में कई बार क्या हुआ है, जब तेल महँगा होता है तो सरकार क्या करती है, महँगा तो जनता पे पास ऑन कर देती है, सबके लिए महँगा कर देती है। लेकिन जब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में क्रूड ऑयल के दाम गिरते हैं तो सरकार उसको सस्ता नहीं होने देती। सरकार इन कंपनियों से कहती है आप पे हम एक्स्ट्रा टैक्स लगा रहे हैं ताकि आप जो है अपने खराब समय के लिए रिकवरी कर पाओ। तो आमतौर पे जब दाम गिरे हैं तब सरकार ने कस्टमर को उसका लाभ नहीं दिया है। तो ये जो बाजार से लिंकिंग जो है petrol और डीजल के दाम की, ये बस नाम मात्र की है, वास्तविकता में होती नहीं है। अगर वास्तविकता में बाजार से लिंक होता तो स्वतः petrol डीजल सस्ते हो जाते, इसमें सरकार को कुछ करने की आवश्यकता नहीं होती। लेकिन अब जो है चूँकि ये वास्तविक अर्थों में बाजार से लिंक्ड भारत में है नहीं, और तो अब सरकार को यह निर्णय लेना होगा, पेट्रोलियम कंपनी को बताना होगा कि क्या आप इन दामों को गिरा सकते हैं। और इस बात की संभावना बताई जा रही है कि चूँकि क्रूड ऑयल के दाम गिर गए हैं, और दूसरा क्या है, भारत में कई राज्यों में आने वाले हैं चुनाव, और यह तो मेरे को आपको बताने की आवश्यकता नहीं है कि जब भी चुनाव होते हैं तो सरकारें कोशिश करती हैं कि चीजें थोड़ी सस्ती हो जाएँ, क्योंकि सस्ती चीजें होती हैं तो लोग खुश होते हैं, लोग खुश होते हैं तो सरकार को वोट देते हैं। तो इस बात की संभावना बताई जा रही है कि petrol और डीजल के दाम जो है, क्रूड ऑयल के दाम में भारी गिरावट के कारण अब सरकार के पास एक अवसर है कि सरकार इन दोनों चीजों के दामों में भारी गिरावट कर सकती है। तो यह माना जा रहा है मिंट की रिपोर्ट के अनुसार petrol के दाम में दस रुपए तक की गिरावट की जा सकती है, दस रुपए प्रति लीटर तक की गिरावट की जा सकती है। और वहीं डीजल के दाम जो हैं उनमें द-, छह से सात रुपए प्रति लीटर तक की गिरावट की जा सकती है। यह संभावना जताई है मिंट समाचार पत्र ने आज के कि यह अपने आप में एक बड़ी संभावना है, ऐसा किया जा सकता है। याद रखिएगा, डीजल के दाम खास तौर पे अगर गिरते हैं तो यह क्या होता है, पूरे देश की मुद्रास्फीति पर प्रभाव पड़ता है, क्योंकि परिवहन की जो कॉस्ट होती है, चीजों को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाने की जो कीमत होती है, वो डीजल के दामों से प्रभावित होती है। तो मुद्रास्फीति पर नियंत्रण का जो आजकल बहुत ही शानदार प्रयास चल रहा है, उसको और बल मिल सकता है अगर सरकार जो है डीजल के दाम गिरा देती है। चुनावों पर भी इसका असर देखने को मिल सकता है। तो इसीलिए ऐसा प्रतीत होता है कि petrol और डीजल के दाम कम हो सकते हैं। अब सवाल यह आता है, एक सवाल जो हमसे छूट गया वो ये आता है कि दुनिया में युद्ध तो अभी भी चल रहे हैं, युद्ध तो खत्म हुए नहीं, तो ऐसा क्या हो गया कि क्रूड ऑयल के दाम जो हैं वो अचानक से इतने गिर गए? और बेटा यह भारत के लिए एक और संकेत है। क्रूड ऑयल के दाम कम होने के पीछे क्या है? इनके पीछे है चाइना की स्थिति, चीन। बेटा हमारी तरह चीन भी जो है वो तेल का बहुत बड़ा आयातक है। चीन भी जो है भाई बहुत बड़ा औद्योगिक देश है, हम सभी जानते हैं, वो एक तेल का बहुत बड़ा आयातक है और दुनिया में एक बहुत बड़ी मात्रा में तेल चीन आयात करता है। तो दुनिया में क्या हुआ है, पिछले दिनों यह देखा गया है कि चीन के आयात की मात्रा घट गई है। चीन जितनी मात्रा में तेल का आयात कर रहा था उस आयात की मात्रा घट गई है और यह एक ट्रेंड है जो पिछले दो महीने से देखा जा रहा है। जैसे औसतन आप देखेंगे कि दो दशमलव एक एक मिलियन जो है बैरल प्रतिदिन जो अनुमानित था वो क्या था, दो दशमलव एक एक मिलियन बैरल, दो दशमलव एक एक मिलियन बैरल प्रतिदिन अनुमानित था, लेकिन वास्तविकता में चीन ने आयात किया कितना, दो दशमलव जीरो तीन मिलियन बैरल प्रतिदिन, और यह माना जा रहा है कि यह और कम हो सकता है। तो चीन जितना तेल आयात कर रहा था वो और वो घटता जा रहा है और इस कारण से दुनिया के बाजारों में चीन तो बहुत बड़ा आयातक है, चीन अगर कम आयात कर रहा है तो तेल की मांग कम हो रही है और अगर किसी चीज की मांग कम होती है, बेसिक इकोनॉमिक्स का प्रिंसिपल है, तो उसकी कीमत अपने आप घट जाती है। तो चीन में मांग कम क्यों हो रही है? हम सभी जानते हैं कि चीन जो है वो इस समय एक आर्थिक मंदी से गुजर रहा है, हम सभी इस बात को जानते हैं।
और चीन के जो अर्थशास्त्री हैं, चीन की जो सरकार है, वो इस बात को छुपा रहे हैं, वो इस बात के बारे में आंकड़ा सार्वजनिक नहीं कर रहे। लेकिन बेटा इकोनॉमिक्स में क्या होता है, वो चीजें छुपाए छुपती नहीं है, तो आप कितना भी आंकड़ा छुपा लीजिए, इस तरह की चीजें तो सबको पता चली जाती है। अगर आपके देश में तेल का आयात कम हो गया, मतलब आपके यहां औद्योगिक गतिविधि निश्चित तौर पर कम हो गई है। तो चीन में जो आर्थिक मंदी चल रही है उसकी ओर भी यह आंकड़ा जो है, ये ट्रेंड जो है इशारा करता है। तो देखते हैं आने वाले समय में क्या होता है, लेकिन मैं आशा करता हूं कि ये जो कॉन्सेप्ट इसमें है ये आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए तो अभी के लिए इतना ही। इसमें आगे जो कुछ भी होगा मैं आपको बताऊंगा। जाते जाते फिर से बता दूं, लॉन्ग टर्म बैच शुरू हो चुका है आज सुबह से। AJLIVE कोड लगा के जुड़ सकते हो। अभी केवल इंट्रो क्लास हुई है, कुछ भी छूटा नहीं है, तुरंत जुड़ जाइए। और अगर आप प्रतिज्ञा प्लस बैच से जुड़ना चाहते हैं 2025 वाले बैच से, तो 19 तारीख सुबह 8 बजे शुरू हो रहा है। AJLIVE कोड लगा के जुड़ जाइए, तुरंत जो है अपनी तैयारी को सही आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.